चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं आपके घस्वाइंपा घर में जो भाजी आती है उसमें से ऐसी ही एक बहुत अच्छी भाजी है कमाटर तमाटर अब आजकल जो तमाटर आ रहा है वो काम का नहीं है आजकल जो है न बड़ा बड़ा तमाटर आया है और वो बहुत कड़क भी होता है और उसमें टेस्ट भी नहीं है ये तमाटर किसी काम का नहीं है आप तमाटर नाम देखकर कुछ खा रहा है तो ठीत है वरना उ देशी तमाटर आता है, देशी तमाटर आप सब समझते हैं, जो देशी तमाटर है, जवारी तमाटर है, ये सबसे अध्भूत आउशदी है, उन सब के लिए जिनको डाइबिटीज है, जिनको भी डाइबिटीज है, उनको भरपेट तमाटर की सबजी खाने चाहिए, जिनको जिनको भी diabetes है उनको टमाटर का सूप पीना चाहिए, जिनको भी diabetes है उनको टमाटर काटके सलाद के रूप में खाना चाहिए, जितना ज्यादा टमाटर आप खाएंगे उतनी जल्दी diabetes कम होगा। लेकिन टमाटर वही हो जो मैं आपसे कह रहा हूँ देशी टमाटर, जवारी टमाटर मिलता नहीं है, आप थोड़ा धूड़ेगे तो मिलता है, महणा मिलता है, देर से मिलता है और आप शेतकरी के सामने बोलिए हमको देशी टमाटर चाहिए तो वो देगा अभी शेदकरी नागरिकों को बैक कहता हूं तो वो कहते है राजी पर कोई डिमांड ही नहीं करता सब को देखने में अच्छा टमाटर चाहिए तो यह विदेशी ही है आपको देखना अच्छा ना हो लेकिन क्वालिटी अच्छी हो ऐसा टमाटर देशी है तो आप बोलिए भाजी परावाने को वो शेतकरी को बोलेगा शेतकरी उसका वीज लगाएगा वीजा उपन करेगा तो आपको मिलेगा नहीं तो आपके पास अगर थोड़ी शेती है तो आप इसमें देशी टमाटर जरूर लेगाए इस देशी टमाटर का बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा उपयोग है जिन बच्चों को बच्च्पन में चश्मा लग दिया आँखों में उम्र तो कम है लेकिन आँखों की रोश्नी कम हो गई है उन सभी को टमाटर में काली मिर्च मिलातर खिलाएए तमाटर काटिये कच्चा और उसमें काली मिर्च का पाउडर डालके रोज एक प्लेट बरके सुबह सुबह खिलाईए चार महिने अगर लगातार खिला दिया तो आँखों का चश्मा उतर जाए जी बही मात आलिए खाली तमाटर काली मिर्च उसके ऊपर डालकर कच्या तमाटर के छोड़चों पीस काटकर देशी तमाटर के एक प्लेट भर लिए प्लेट बरने से मतलब मेरा है कि खाने के वाद उनका पेट वर जाए बच्चों पंद्रसान से कम उम्र के जितने भी बच्चों को चश्मे चड़े हैं आखों पर, अगर टमाटर और काली मिर्च नियमित रूप से चार महीने खिला दाएं, तो उनके चश्मे उतर जाएं, इसी टमाटर का एक और अच्छा सदूपयोग है, कई बार छोटे बच्चे ऐसे हो कर देजे, जूस देना शुरू कर देजे, सूप देना शुरू कर देजे, तो रोज का रोज उनका पोट साथ होने लगेगा, बराबर समय से उनको संदास होने लगेगा, ये टमाटर रक्त वर्धक है, रक्त शोधक है, रक्त में अगर हीमोग्लोविन कम हो गया हो, तो तो प्लेट बढ़ाता है रक्त की मात्रा कम हो गई हो तो रक्त बढ़ाता है रक्त का शोधन भी कर देता है रक्त में अगर ट्राइग लिस्राइट बहुत जादा बढ़ा हुआ हो नियमित रूप से आप कच्छे ट्माटर खालें चार महीने के बाद और उसके बाद आपका प्लेट भरके करें हैं देखिए प्रकरती का कुछ नियम है उसमें से एक नियम हमेशा ध्यान रखिए कि व्रक्ष को जब तक स्वयम फल की जरूरत है तब तक वो उसको पकड़ के रखता है जिस दिन उसकी जरूरत पूरी हो जाती है वो खुद छोड़ देता पिर वो प्रकाशनक्स्चलेशन प्रकाय Cherry नरौन के साथ्फ़ल जोरे रंके हैं वो दोनों मदद करते हैं बोजन बनाने और पेड़ को उस भोजन की सपलाई होती है जब तक पेड़ को भोजन की ज़रूरत है तब तक उसके उपर फल हले हरे रंके रहते हैं जिस दिन प्योड़ को वो भोजन की कमी नहीं रहती जरूरत उतनी नहीं रहती वैसे ही वो टमाटर लाल हो जाता है आम पीला हो जाता है और दूसरे फल के रंग बदल जाते है और पट से पेड़ उसको छोड़ देता है फिर वो आपके कामका हो जाता है तो जब तक वो वरक्ष के कामका है तब तक मत तोड़िए जिस दिन वो उसके काम का नहीं है वो अपने आप छोड़ने वाला है आप उसको उठा ली तो टमाटर को वरक्ष तभी छोड़ेगा जब लाल रंग का वो हो जाएगा इसलिए टमाटर का माने ही है लाल टमाटर